दोस्तों आज आ चुके हैं ढेर सारे खतरनाक अपडेट्स और हम स्टार्टिंग करेंगे सबसे पहले अपडेट से जो सब लोगों को मालूम अब तक चल चुका होगा, BIG RAMY. तो रैमी ने इस वक्त पे अपनी पूरी बॉडी दिखा दी है काफ़ी लंबे अरसे के बाद, कई सदियों बाद, और सही में वो दिख रहे हैं बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव। रैमी के अंदर जो एक मास और जो प्रपोर्शंस की एक जो कॉम्बिनेशन होना चाहिए बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। और सही बताऊं भाई अभी है 18 वीक्स आउट, और चाहे 18 वीक्स आउट हो चाहे वन डे आउट हो, भाई हमेशा ऐसे ही दिखते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि रैमी के पास वो सारी चीज़ें हैं जो कि उनको प्रूव करती है एक चैंपियन, और लग रहा है कि इस बार तीसरा अपना टाइटल ले ही जाएंगे। मतलब सही में बॉडी ऐसी है कि अभी टैनिंग वैनिंग करके आ जाएं, स्टेज पे उतर जाएं तो टाइटल जीत जाएंगे। ये एक अजीब बात आपको लग रही होगी, लेकिन BIG RAMY की कंडीशनिंग कभी भी ड्रास्टिकली चेंज नहीं होती है एटीन वीक्स आउट से लेकर के आ, बिल्कुल वन डे आउट तक। इसलिए मैंने आपको ये वाली बात बोली। रैमी ना ऑफ सीजन और ऑन सीजन में बहुत बड़ा एक बॉडी फैट ड्रॉप नहीं करते कभी भी। वो कभी बहुत ज़्यादा कंडीशन स्टेज पे नहीं दिखेंगे, लेकिन at the same time off season जब लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं दिखेंगे, आसपास ही उनका बॉडी फैट रहता है। लेकिन इस वक्त पे वो राउंड काफ़ी ज़्यादा दिख रहे हैं, और डेफिनेटली ये जो उन्होंने फ़ोटो निकाली होगी अपनी पंप करने के बाद निकाली होगी, ताकि और ज़्यादा एक अच्छी इनके अंदर राउंडनेस निकल करके आए। तो स्मॉल वेस्ट, मिड सेक्शन एकदम टाइट, फ्रंट और बाइसेप तो बहुत ही खतरनाक लग रहा है। और सही में अब सारे लोग यही बोल रहे हैं कि रैमी अपना थर्ड टाइटल क्लेम कर ही डालेंगे। तो ये चीज़ मुझे भी लगती है अगर मैं ऑनेस्टली बताऊं, because जैसे कि मैंने बताया उनके पास वो सारे टूल्स हैं जो उनको चैम्पियन बनाते हैं, और जजेस आज के टाइम पे जो देख रहे हैं ना BODYBUILDING में, वो सारी चीज़ें BIG RAMY लेकर के आने वाले हैं स्टेज पे। तो मेरा तो ये मानना है एटलीस्ट। बाकी आपको लगता है रैमी इस बार भी बिल्कुल अनडिफीटेबल चैम्प की तरह से अपना टाइटल ले लेंगे, क्योंकि पिछले साल लोगों को ऐसा नहीं लगा था जब ब्रैंडन करी से वो जस्ट हारते हारते बचे थे प्री जजिंग में, पर इस बार क्या होता है। साथ ही साथ उनके ट्राइसेप्स पे इस बार काफ़ी निगाह रहने वाली है, क्योंकि ट्राइसेप्स की वजह से उनके आर्म्स स्मॉल लगते हैं और लेग्स तो बहुत ही ज़्यादा बड़े निकल जाते हैं फिर तो वो एक प्रपोर्शन पे भी अब बहुत ज़्यादा लोग पॉइंट आउट करने लग गए हैं। और उसके साथ साथ उनकी बैक नीचे से जो डिटोरिएट हो रही थी, क्या वो अभी और ख़राब हो जाएगी या फिर पहले से ये बेहतर करके ला पाएंगे उस मसल्स को, क्योंकि अभी तो अच्छी लग रही है एटलीस्ट जब ये अपने लैट्स को पीछे स्क्वीज़ कर रहे हैं। तो थर्ड टाइटल का आप मुझे बताओ, आपको लगता है BIG RAMY इस बार जीत पाएंगे? दोस्तों उसके बाद आता है अगला अपडेट जो कि एक एथलीट का है, जो है अभी seven weeks out Arnold Sports UK से। और हाँ मैं आपको बता दूं ये सैमसन दौदा नहीं है, इनका नाम है वैसे पैट्रिक जॉनसन, और ये अभी खेलने वाले हैं, अपना प्रो डेब्यू करेंगे ये। बट इनकी फिजिक और इनका फेस पूरी तरीके से सैमसन दौदा के साथ रिजेंबल कर रहा है, तो बहुत बार तो कन्फ्यूजन हो सकती है। तो फिलहाल इन्होंने अपना अपडेट डाला है, ये वही ब्रैंडन करी वाले जिम में ही ट्रेन कर रहे हैं, मतलब ऑक्सीजन जिम में वही वाली आपको जगह दिख जाएगी, और अब्दुल्ला के अंडर ये ट्रेनिंग ले रहे हैं। तो वही फिजिक, वही शेप स्ट्रक्चर आपको ऑलमोस्ट दिख जाएगा इनके अंदर में। बाकी देखते हैं ये किस तरीके से खेलते हैं उस वाले शो में, कैसे दिखाई देंगे। फिलहाल तो अभी से काफ़ी ज़्यादा कंडीशन लग रहे हैं। तो इस बार जो उनके सामने एथलीट्स खड़े होंगे वो होंगे ANDREW JACKED जो कि नए एथलीट हैं, फिर जेम्स हॉलिंगसेड जो कि नए के बराबर ही हैं। तो देखना होगा ये इन एथलीट्स के आगे कैसा प्लेस करते हैं। बाकी अभी बहुत लंबा टाइम पड़ा हुआ तो ज़्यादा हम इसमें बात नहीं करेंगे, लेकिन आप फिजिक इनकी अच्छी है ड्राई हार्ड और सेपरेशन अच्छा दिखाते हैं लोअर बॉडी में। अपर बॉडी में वो अभी वी टेपर नहीं है, लेकिन देखते हैं धीरे धीरे करके क्या करते हैं। सात वीक से एक अच्छा खासा लंबा टाइम है तो उसमें अच्छा खासा चेंज ही ला सकते हैं अपनी फिजिक में। दोस्तों, उसके बाद अगर बात करी जाए अगले अपडेट की तो वो आता है इन सारे एथलीट्स के बारे में जो कि अब खेलने वाले हैं TEXAS PRO में, और सभी अपना कुछ ना कुछ चेंजेस करने के तैयारी में हैं। देखते हैं सबसे पहले हमारे एथलीट्स ये कैसे कैसे खेलते हैं। इसमें QUINTON ERIYA की मैं बात करूंगा। क्विंटन ने हमें मालूम है ग्रेट पैकेज डिस्प्ले किया था TAMPA PRO में, कोई कमी नहीं थी, कंडीशनिंग की कोई कमी नहीं थी। हालांकि अपर बॉडी सॉफ्ट थी एज़ कंपेयर टू लोअर, लेकिन स्टिल क्विंटन ये कहना चाह रहे हैं कि वो और ज़्यादा अभी हार्ड और ज़्यादा ड्राई आएंगे। टारगेट उनका ये है कि पाँच एल बी एस हल्के आएंगे वो TAMPA PRO के पैकेज से, तो और ज़्यादा शार्प हो जाएंगे। ऑलरेडी मैं तो बहुत इंप्रेस था इनकी लोअर बॉडी से, लेकिन देखते हैं अपर बॉडी में कुछ उस वजह से चेंज पड़ेगा कि नहीं, या फिर कोई ज़्यादा ये फ्लैट तो नहीं पड़ जाएंगे उस वजह से। देखते हैं क्विंटन अपनी पीक कैसे नेल करते हैं, because हमने हमेशा इनको ड्राई हार्ड ही देखा इससे पहले भी, लेकिन अभी तो ये और ज़्यादा ड्राई लग रहे हैं, स्पेशली ये ग्लूट्स की जो उन्होंने अपनी फ़ोटो डाली है और पीछे से पूरे बैक शॉट दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत ही फिनोमिनल पैकेज है। पर अपर बॉडी वही है जो उनकी स्मॉल पड़ जाती है और एक क्लासिक फिजिक एथलीट बन के रह जाते हैं। बाकी इनके सामने खड़े होने वाले KAMALELGARGNI, अब कमाल का तो ऐसा है कि वो तो बहुत ज़्यादा खुश है अपने TAMPA PRO की सेकंड प्लेसिंग से। उनका ये कहना है कि उनको इतना ज़्यादा प्यार ज़िंदगी में आज तक कभी नहीं मिला जब तक वो टू ट्वेल्व में खेल रहे थे, और ओपन में आने के बाद सब कुछ मतलब दुनिया से उनकी बदल गई। और इक्यावन साल की इस एज में अब वो ये डिसाइड कर रहे हैं कि अब वो टू ट्वेल्व में वापस नहीं जाएंगे अगर वो इस TEXAS PRO को जीत जाते हैं। तो कमाल की ये शर्त है कि अगर TEXAS PRO वो जीते ना तो वो ओपन कॉम्पिटिटर की तरह ही खेलेंगे ओलंपिया तक। डेफिनेटली वो इम्प्रूव करेंगे अपनी बॉडी को और ज़्यादा थोड़े बड़े और ज़्यादा बाहर ही आएंगे, और KAMALELGARGNI फिर टू ट्वेल्व की तरफ अपना आ, फेस नहीं करेंगे, अपना रुख नहीं करेंगे, उनका ये कहना है। लेकिन पहले देखते हैं क्या वो TEXAS PRO जीत पाते हैं। तो कमाल अभी जो लास्ट कंपटीशन में गए थे उसमें टू वन नाइन एल बी एस पे थे ये, इस बार दो से तीन पाउंड्स और भारी आने वाले, वही टू ट्वेंटी टू एल बी एस के आसपास आ जाएंगे। इनका ये प्लान है जो क्रिस असीटो से इन्होंने डिसाइड करके बनाया कि ओलंपिया आते आते ये लगभग 226-227 पाउंड्स का स्टेज वेट लेकर के आ जाएंगे और ओपन कैटेगरी में तब कम्पीट करेंगे। तो बेहतर होंगे, ज़्यादा बड़े होंगे और ज़्यादा और ग्रीनी होंगे। तो इसीलिए लोगों ने इनको ऑलरेडी हार्डी शुपन से भी कंपेयर करना शुरू कर दिया, क्योंकि एक ज़माने में कमाल हार्डी शुपन को हरा दिया करते थे। ये 2012 की बात है जब ये दोनों एशियन चैंपियनशिप में खेला करते थे और तब कमाल ने हार्डी शुपन को बीट कर दिया था। लेकिन आज समय बहुत बदल चुका है, हार्डी ने बहुत इंप्रूवमेंट करे हैं तब से लेके अब तक, लेकिन कमाल वहीं फंसे रहे ऑलमोस्ट टू ट्वेल्व के नीचे नीचे। अब जाके थोड़ा बहुत वेट गेन कर रहे हैं, तो अभी तो लगता ही नहीं है कहीं से कहीं तक कि पॉसिबल हो पाएगा उनके लिए उनको बीट करना। लेकिन कमाल को इस चीज़ की कोई एक्साइटमेंट नहीं है, उनको सिर्फ इस चीज़ की खुशी है कि वो ओपन क्लास में जो आए हैं ना और लोगों ने जो उनको सपोर्ट दिखाया है ना, उसके लिए ये अब आगे बढ़ते रहना चाहते हैं, वापस टू ट्वेल्व में नहीं जाना चाहते। देखते हैं TEXAS PRO जीत पाएंगे, क्योंकि TEXAS PRO जीतने के लिए अभी दो कॉम्पिटिटर हैं जो कि सही में बहुत बड़े बड़े हैं इनसे साइज़ में, और वो इनके आड़े आएंगे। उनकी बात भी करता हूँ ज़रा बस थोड़ा सा एक मिनट बाद, लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं फिल क्लार्क की, क्योंकि वो भी अपना एक नया पैकेज लेकर के आने वाले हैं इस बार।
अभी फिल के साथ दिक्कत क्या हुई थी इसी वाले TAMPA PRO में, वो बहुत ज़्यादा फ्लैट थे, वो तो हम सबने देखा। उन्होंने ये बोला कि उनकी बॉडी बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है और वो किसी भी तरह से फुल होकर के नहीं दे रही थी, उन्होंने हर चीज़ खा ली थी। रात में उन्होंने कार्ब लोडिंग करनी शुरू करी फ्राइडे नाइट से और सुबह सैटरडे तक, लेकिन इतना टाइम काफ़ी नहीं था। सब कुछ खा लेने के बाद भी, जैसे कि rice cakes, muffins, hamburger, fries, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि शुगर कैरी करती हो, इन सब चीज़ों का उन्होंने यूज़ करा, और लेकिन फिर भी उनकी बॉडी फुल होकर के नहीं दे रही थी। नतीजा फिल स्टेज पे एकदम फ्लैट दिखाई दिए और ये चीज़ उस वक्त पे हमने डिस्कस भी की थी। इस बार का इनका प्लान ये है कि थोड़ा पहले कार्ब लोडिंग करना शुरू कर देंगे ताकि सही समय मिल जाए बॉडी को पीक होने का। बॉडी श्रेडेड थी, बॉडी एकदम हार्ड ड्राई थी, बस फुल नहीं थी, और वही चीज़ इस बार इनको सुधारनी है। तो ये भी एक नया पैकेज लेकर के आने वाले हैं। कमाल पहले से और भारी होकर के आने वाले हैं और क्विंटन वहीं पहले से और पाँच एल बी एस हल्के होकर के आने वाले हैं। तो एक तरह से तीनों ही बॉडी बिल्डर्स कुछ ना कुछ नया दिखाने की तैयारी में है। लेकिन अब आते हैं दो मेन बॉडी बिल्डर्स जो कि इन तीनों बॉडी बिल्डर्स के आगे आएंगे। मेरा मतलब है यहाँ पर STEVE KUCLO से। स्टीव इसमें खेलने वाले हैं और स्टीव है एक मास मॉन्स्टर, और दूसरा डेब्यू करने वाले शो से ANDREW JACKED. ये दोनों ही बॉडी बिल्डर्स काफ़ी लंबे हैं और अच्छा खासा मास भी कैरी करते हैं। पहले स्टीव से शुरुआत करेंगे। स्टीव को कभी भी उतनी डिटेलिंग या उतना सेपरेशन लाने की ज़रूरत नहीं पड़ी अपने करियर में, क्योंकि उनका साइज़ इतना बड़ा है कि जजेस उनको जिता ही देते हैं। और स्टीव खुद भी ये मानते हैं कि साइज़ गेम है BODYBUILDING. अभी रिसेंट इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि लास्ट जो कंपटीशन हुआ था ना TAMPA PRO, जिसके अंदर अकीम विलियम्स जीते थे, उनके हिसाब से वो वन साइडेड विनर थे और अकीम की बॉडी बिल्कुल उनको क्लियर लग रही थी कि उन्हीं को जीतना था, जबकि लोगों ने इस पर पूरी तरह से अपनी निराशा जताई है। उनके हिसाब से कमाल को जीतना चाहिए था, पर STEVE KUCLO मानते हैं कि नई BODYBUILDING एक साइज़ गेम है और यही साइज़ वो लेकर के इस बार आने वाले हैं और शो को डोमिनेट करने वाले हैं। तो ये उनकी थिंकिंग है और बहुत हद तक हम जानते हैं कि जजेस भी यही चीज़ देखना चाहते हैं, तो इसीलिए STEVE KUCLO सबसे ज़्यादा खतरनाक कॉम्पिटिटर बन के उतरेंगे इस वाले शो में। इसके बाद ANDREW JACKED. एंड्रयू भी एक लंबे छः फीट एक इंच के बॉडी बिल्डर हैं और हमें मालूम है उनका साइज़ अभी बहुत ज़्यादा नहीं है, जैसे STEVE KUCLO टाइप उनकी बॉडी नहीं है, पर स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है उनका। तो एंड्रयू को हमें पता है कि पोजिंग प्रैक्टिस के लिए भी दो दो कोचेज़ उन्होंने रखे हुए हैं, एक तरह से मिलोस सार्सिव और फ्लेक्स व्हीलर, ये दोनों बताते हैं इनको किस तरह पोज किया जाए और ट्रेनिंग भी करवाते हैं। फ्लेक्स व्हीलर इनके साथ लगातार घूमते हैं और उसी के साथ साथ जॉर्ज फेरा, फ्लेक्स लुइस भी, ये सारे लोग इनको कुछ ना कुछ तरीके से कोचिंग दे रहे हैं, गाइडेंस इनको दे रहे हैं। तो एंड्रयू एक तरह से बहुत ज़्यादा एक प्रिविलेज्ड बॉडी बिल्डर है जिनके पास इतने सारे लोग हैं उनको सपोर्ट करने के लिए। यहाँ पर ANDREW JACKED की फ़िज़ीक बहुत लोगों को कुछ ज़्यादा ही पसंद आ रही है और कई लोग उनको कंपेयर कर रहे हैं रॉनी कोलमैन से, स्पेशली उनके ग्लूट्स को देख करके जो कि काफ़ी लंबे हैं शेप में। एंड्रयू की फ़िज़ीक ओवरऑल बहुत इंप्रेसिव है क्योंकि मसल्स जिस तरीके से बनी हुई है ना, वो बनावट बहुत मायने रखती है और एंड्रयू के पास में परफेक्ट मसल्स हैं, एक एक चीज़ें हैं जो कि उनको विनर बना सकती है। मैं इस शो की बात नहीं कर रहा, मैं आगे लॉन्ग टर्म वाली एक बात कर रहा हूँ। उनके पास वो सारे जेनेटिक पॉइंट्स हैं वो मसल्स हैं। तो एंड्रयू कितना शार्प उतरेंगे वो एक देखने वाली बात होगी अपने प्रो डेब्यू में। साइज़ फिर भी दिखा लेते हैं, एक डिसेंट साइज़ दिखा लेते हैं, एटलीस्ट जो QUINTON ERIYA है और KAMALELGARGNI है इनसे थोड़े बड़े दिखने वाले हैं वो। तो लंबाई में और चौड़ाई में मेरे हिसाब से STEVE KUCLO काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट करेंगे। ANDREW JACKED फिर उसके बाद काफ़ी सही अपनी फ़िज़ीक दिखाएंगे, ऐसी उम्मीदें तो हैं। और हर चीज़ ओवरऑल फिर KAMALELGARGNI में आपको तीसरे नंबर पर यहाँ तक दिखनी चाहिए। बाकी कुछ नहीं मालूम जजेस क्या देखते हैं और उस दिन ये कॉम्पिटिटर्स किस तरह से उतरते हैं। तो फिलहाल एंड्रयू की अगर मैं बात करूँ, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस कर रखा है अपना बैक डबल बाइसेप पोज से, अपने फ्रंट के जितने भी पोजेज हैं उनसे, आ, अपने ग्लूट्स से, ऑब्लिक्स, एब्स, हर चीज़ उनकी काफ़ी अच्छी लगती है, उनकी चेस्ट भी इवन, और ट्राइसेप्स, शोल्डर्स, हर चीज़ उनकी प्रॉपरली डेवलप्ड है। और अभी वो और ग्रो करेंगे, पर इस कंपटीशन के लिए मेरे हिसाब से वो एक अच्छा खासा डेंजर साबित होने वाले हैं। तो अब आप लोग बताओ आपके हिसाब से कौन शो जीतेगा इसमें। अगर अब बात करी जाए ना दोस्तों मेंस फिजिक की, तो इसमें हमें मालूम है खेलने वाले हैं दो एथलीट। सबसे पहले ANDRE DIEU, और आंड्रे ने इस बार ये बात बोली है कि उन्होंने अपने मिड सेक्शन को करा है कुछ ना कुछ इंप्रूव, क्योंकि उनके एब्स हमें मालूम है हमेशा से वीक रहे हैं। फिलहाल तो बहुत ज़्यादा हार्ड और एकदम ड्राई लुक लेकर के आ रहे हैं वो, अभी से ही इंस्टाग्राम स्टोरीज और पोस्ट में हमें देखने को मिलेगा। लेकिन आंड्रे का फोकस है अपने एब्स को इम्प्रूव करना, जिसपे कि उनका एक हमेशा से क्रिटिसिज्म रहा है लोगों के तरफ से, क्योंकि हमें मालूम है उनके एब्स बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, बहुत गहरे नहीं है। तो उन्होंने बताया कि करा है मैंने काम तो अच्छा खासा, लेकिन स्टेज पे देखने को वो चीज़ मिलेगी। तो इसके बाद में अगले एथलीट आते हैं जेरेमी पोटविन। तो जेरेमी ने अभी कमबैक किया था एक तरह से, कमबैक किया मतलब कम्पीट किया था एक लंबे समय बाद, तो वो जीत नहीं पाए थे अपने लास्ट शो को। इस बार इसमें भी आ रहे हैं वो खेलने के लिए। और जेरेमी एक वही है कि स्मॉल लेकिन एक हार्ड पैकेज दिखाने के लिए जाने जाते हैं, कंप्लीट बॉडी उनकी आती है, लेकिन दोनों पैकेज इतने डिफरेंट होने वाले हैं ना, आंड्रे और जेरेमी। एक तो बहुत ही लंबा छः फीट एक इंच का, और दूसरा एथलीट बहुत ही छोटे साइज़ के हाइट के एथलीट हैं जेरेमी पोटविन। तो फ़र्क ही बहुत ज़्यादा है, मसल मास में भी फ़र्क है और पूरे स्ट्रक्चर, फ्रेम, फिजिक में सब चीज़ों में अंतर है। इसके बाद में और भी तो लेकिन एथलीट्स पड़े हुए हैं इस बार, काफ़ी स्टैक्ड लाइन अप है मेंस फिजिक का। हमारे कुछ पुराने लेजेंड्स, उनकी बात करी जाए तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आते हैं जॉर्ज ब्राउन, किंग ब्राउन, जिनको कि हमने पहले <laughs> बहुत ट्रॉल किया था, लेकिन डेफिनेटली एक ये आ, मतलब ठीक एथलीट है, एक मिडल एथलीट्स में आते हैं, मतलब ना ज़्यादा टॉप क्लास में ना लोअर में, लेकिन एक बीच बीच में रहेंगे हमेशा। तो जॉर्ज ब्राउन को बहुत लंबे टाइम से लोगों ने नहीं देखा है, तो ये इस वक्त पे ऐसे कुछ दिखाई दे रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा स्मॉल लग रहे हैं। इनफैक्ट ऐसा लग रहे हैं कि ना शायद कम्पीट करने भी नहीं वाले हैं। ऐसा भी देखो पॉसिबिलिटी हो जाती है कि गलत नाम भी कभी कभार डल जाते हैं, लेकिन मैं कंफर्म नहीं हूँ। हाँ, हो सकता है जॉर्ज ब्राउन कम्पीट करे या ना करे, लेकिन देख करके ऐसा नहीं लग रहा है, क्योंकि कुछ पोस्ट अगर आप पहले चलो जिसमें कि ये फ्रंट डबल बाइसेप करते हुए नजर आ रहे हैं, तो सही में ऐसा लगेगा कि ये बिल्कुल ऑफ चल रहे हैं और कहीं कम्पीट नहीं करने वाले। फिजिक एकदम स्मॉल है, कहीं से कहीं तक कोई हार्डनेस आपको नहीं दिखेगी। अब ये भी हो सकता है कि बॉडी कुछ ज़्यादा ही फ्लैट चल रही हो, ऐसा दिख रहा हो, तो इस पर मैं बहुत ज़्यादा अभी आपको कंफर्म कुछ नहीं बोल सकता हूँ कि इनकी फ़िज़ीक हमें स्टेज पे दिखने भी वाली है कि नहीं, लेकिन एज़ ऑफ now ये कोई इम्प्रेसिव नहीं लग रहे।
तो एक ये हो गए। इसके बाद में दूसरे एथलीट आते हैं चार्जो ग्रांट। अब चार्जो को हमने अभी कुछ टाइम पहले देखा था शिकागो प्रो में, और सही में मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस हुआ था इनकी बॉडी की हार्डनेस देख के और कंप्लीटनेस देख के, खास तौर से इनका जो एब्स और इनके जो ऑब्लिक्स का पूरा सेक्शन है, मतलब ऐसा लग रहा था कि सही में उस कॉम्पिटिशन में इन्हें जीत मिलनी चाहिए थी। खैर ये थर्ड आए थे, लेकिन इस बार ये भी उतर रहे हैं खेलने के लिए TEXAS PRO, तो मेरी तो इनसे उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा हैं। मुझे एकदम बढ़िया लगे फुलनेस के मामले में, हार्डनेस के मामले में बड़े सही एथलीट हैं। इसके बाद में लास्ट वो एथलीट आते हैं जिन्होंने कि अभी अभी आंड्रे फर्जूसन को हराया था, यानी कि डैनियल एमन्स। तो डैनियल अगेन कोई बहुत ज़्यादा ऐसे बड़े एथलीट नहीं है, बहुत बड़ा नाम भी नहीं है, लेकिन वो खेलने वाले हैं इसके अंदर। थोड़ा नाम इसीलिए उछल रहा है क्योंकि आंड्रे को हरा करके आ रहे हैं वो, जो कि एक काफ़ी हद तक एक इम्पॉसिबल सी चीज़ लगती है। लेकिन फ़िलहाल इस वाले कंपटीशन में एक अच्छा स्टैक्ड आपको ना पैकेज मिलेगा मेंस फिजिक एथलीट्स का, जहाँ तक है मेरे हिसाब से ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है इस बार मेंस फिजिक TEXAS PRO. बाकी दोस्तों यही था पूरा का पूरा जो एक लाइनअप था और सारे एथलीट्स थे। इसके बाद में अगला अपडेट अगर मैं आपको बताऊं तो वो आता है सर्जियो ओलिवा जूनियर की तरफ से। मतलब कहीं गायब से थे इतने लंबे टाइम से और अभी ये दिखाई दिया काफ़ी लंबे टाइम बाद। लेकिन सर्जियो की फ़िज़ीक अगर आप देखोगे तो रिसेंटली इन्होंने पूरी बॉडी दिखा डाली और स्मॉल वेस्ट के साथ में दिखाई दे रही हैं। मतलब वो इनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी बनती जा रही थी लगातार, और अभी उन, उनकी वेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो सर्जियो एक तरह से क्लासिक पोज हिट करते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने ये नहीं बताया कि वो अगला शो कौन सा खेलने वाले हैं। प्रॉब्लम हमेशा इनके साथ हमेशा यही रही है कि बहुत ब्लोटेड हो जाते हैं ये जब स्टेज पे आते हैं और वेस्ट फैल जाती है, लाइंस दिखती नहीं है, गहराइयाँ दिखती नहीं है, तो वो मज़ा ही नहीं आ पाता। तो सर्जियो कुछ ऐसा अभी ग्रो तो नहीं कर रहे, पूरे करियर में हमने इनको कुछ ऐसा खास करते हुए नहीं देखा बहुत बड़ा, और उम्मीदें इनसे हमेशा ही लेकिन रहती है कि कुछ ना कुछ तो करेंगे और लोगों को चौंकाएंगे। एक तरह से फेवरेट है ये लोगों को। देखते हैं सर्जियो करते क्या है, इस साल कौन सा शो अपना खेलने वाले हैं। फिलहाल अभी कोई अनाउंसमेंट नहीं है, जब होगी तो हम कवर करेंगे। इस वक्त पे दोस्तों यही सारे अपडेट्स है, बाकी दो दिन बाद होगा ना TEXAS PRO, तो उसको हम लोग कवर करेंगे और देखेंगे सारे एथलीट्स कितना दम दिखा पाते हैं स्टेज पे और क्या खुद को प्रूव कर पाते हैं। तो अभी के लिए इतना ही था, मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।